हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक नए वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं यूपीपीएससी के डीएसओ पद की। डीएसओ मतलब आप लोग समझते होंगे district supply officer, यानी कि जिला पूर्ति अधिकारी। इतना अच्छा पद है कि लोग जब पोस्ट प्रेफरेंस भरते हैं तो इसे चौथे या तो फिर पांचवें नंबर पे जो है भरते हैं। क्यों भरते हैं, क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। यहाँ तक कि वेतन से लेकर के इसके प्रमोशन तक और इसकी कार्य योजना, आखिर ये कार्य क्या करता है, पद कैसा होता है, सारी जानकारी और सटीक जानकारी आपको इसी चैनल पे मिलेगी। फिलहाल मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारा एक टेलीग्राम चैनल भी है, अगर आप लोग चाहें तो इससे जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो यूपीपीएससी है यानी कि लोक सेवा आयोग है, ये खाद्य एवं रसद विभाग में दो पदों पे भर्ती करता है। मेरी बातें आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, अन्यथा स्किप हो जाएगा तो आप लोग समझ नहीं पाएंगे। मैं कह रहा हूं कि लोक सेवा आयोग जो है खाद्य एवं रसद विभाग के अंतर्गत दो पदों पे भर्ती करता है। एक तो आपका होता है डीएसओ, ठीक है, यानी कि district supply officer जो सामने दिख रहा है। दूसरा आपका होता है डीएफएमओ, ठीक है। डीएफएमओ क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूं। ये होता है डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, district food marketing marketing officer, ठीक है, यानी कि जिला खाद्य विपणन अधिकारी। क्लियर है। एक तो आपका डीएसओ हो गया district supply officer, दूसरा हो गया DFMO district food marketing officer, जिला पूर्ति अधिकारी और जिला खाद्य विपणन अधिकारी। दोनों ही पदों के अगर ग्रेड पे की हम लोग बात करें तो ये 4800 ग्रेड पे की नौकरी होती है और बड़ा ही अच्छा पद होता है। और अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोनों में ग्रेजुएशन लेता है, यानी कि आप लोग हिंदी में कह सकते हैं स्नातक, ठीक है। ये सिंपल ग्रेजुएशन वाले दोनों पद हैं और पद बहुत अच्छे होते हैं। आप लोगों ने तहसील स्तर पे सुन रखा होगा कि आपका जो है पूर्ति निरीक्षक होता है। तो ये जो आपका district supply officer होता है, इसके अंतर्गत अंतर्गत जो है कौन-कौन से लोग काम करते हैं। एक तो आपका जो है सप्लाई जो है इंस्पेक्टर हो गया, ठीक है, सप्लाई इंस्पेक्टर हो गया, ठीक है, यानी जिसे आप लोग क्या कहते हैं पूर्ति निरीक्षक। इसके ऊपर जो होता है वो होता है आपका वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक, ठीक है, वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक। और इनके ऊपर क्या होते हैं, क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी, ठीक है, क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी, ठीक है। यानी कि जो आपका district supply officer होता है उसके जस्ट नीचे होता है क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी और उसके नीचे होता है वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक और फिर आपका होता है पूर्ति निरीक्षक यानी कि सप्लाई इंस्पेक्टर।
अब district supply officer के ऊपर कौन से पद होते हैं, इनका प्रमोशन किस पे होता है, ये मैं आप लोगों को वीडियो के एंड में बताऊंगा, ठीक है। तो इतनी चीज़ें अगर आप लोगों को क्लियर हो गई हों तो मैं चलता हूं इसके job profile पे, आप लोगों को बताता हूं कि आखिर district supply officer एक जनपद में क्या काम करता है, उसका काम क्या रहता है, ठीक है। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बताना चाहूँगा, ये जो डीएसओ या डीएफएमओ होता है, तो ये जो आपका डीएसओ होता है ये काम करता है आपूर्ति शाखा में, ठीक है, आपूर्ति शाखा, ठीक है। और ये जो डीएफएमओ होता है ये आपका जो है विपणन शाखा में काम करता है, ठीक है, विपणन शाखा, ठीक है। दोनों की ब्रांच अलग-अलग होती हैं, क्लियर है। ये बहुत सारी ब्रांचें होती हैं, किसी दिन मैं चर्चा करूंगा खाद्य एवं रसद विभाग के बारे में, तो आप लोगों को विस्तृत में जानकारी दूंगा। फिलहाल आप लोग अभी इस वीडियो में इतना जान लें कि डीएसओ आपका जो है आपूर्ति शाखा में काम करता है और जो डीएफएमओ होता है ये आपका विपणन शाखा में कार्य करता है। दोनों की शाखाएं अलग-अलग होती हैं। इसके अलावा लेखा शाखा होती है, ठीक है, और भी बहुत सारी शाखाएं होती हैं, तो किसी दिन चर्चा कर लेंगे, ठीक है। अब देर ना करते हुए मैं आप लोगों को इसके job profile के बारे में बता देता हूं कि आखिर ये काम क्या करता है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिला पूर्ति अधिकारी जो होता है वो जनपद के खाद्य एवं रसद विभाग का एक महत्वपूर्ण अधिकारी होता है। खाद्य विभाग से संबंधित समस्त कार्यों का निष्पादन करना इसका प्रमुख दायित्व होता है। यह तहसील स्तरों में तैनात जिला पूर्ति निरीक्षक एवं अन्य पदाधिकारियों के माध्यम से जनपद में खाद्यान्न वितरण प्रणाली की एवं सरकार खाद्यान्न सरकारी खाद्यान्न दुकानों को क्रमबद्ध तरीके से संचालित करता है, ठीक है। देखिए, जो जिला पूर्ति अधिकारी होता है, आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पता है कि ये जो क्या काम करता है। जो खाद्य एवं रसद विभाग होता है उसके अंतर्गत जो आपके पदाधिकारी होते हैं, मैंने अभी पहले बताया कि क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी, वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक एवं पूर्ति निरीक्षक, इनके माध्यम से जो खाद्यान्न वितरण प्रणाली है उसको अच्छे तरीके से चलाता है। आपकी जो सरकारी कोटे होते हैं, आप कह सकते हैं खाद्यान्न दुकानों होते हैं, दुकानें होती हैं, उनको क्रमबद्ध तरीके से, उसमें कोई कालाबाजारी इत्यादि ना हो, इन सारी चीज़ों को देखता है और मौके पे जब भी वितरण होना होता है उस समय खाद्यान्न उपलब्ध है, ये सारी चीज़ें वो सुनिश्चित करता है, ठीक है। अब देखिए क्या है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत वितरण व्यवस्था को सुचारू रूप से बनाए रखने के साथ ही जनता को खाद्यान्न एवं अन्य आवश्यक वस्तुओं को उचित मूल्य पर उपलब्ध कराना एवं खाद्य से संबंधित जन समस्याओं एवं शिकायतों का निस्तारण करना जिला पूर्ति अधिकारी का मुख्य दायित्व होता है, ठीक है। देखिए, जो ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली है इसके अंतर्गत गेहूं, चावल, चीनी, चना, बहुत सारी चीज़ें बढ़ती थी। कोविड के समय में तो तेल भी दिया जाता था। यानी कि जो भी आवश्यक सामग्रियां होती हैं, वस्तुएं होती हैं, वो जनमानस यानी पब्लिक को जो है वितरित कराना इसका मेन दायित्व तो रहता है। इसके अलावा मान लीजिए किसी की कोई शिकायत है, किसी कोटे में कोई दिक्कत आ रही है, कोई कोटा का जो कर्मचारी है या जो कोटा का दुकानदार का मालिक है, ठीक है, दुकानदार है, वो आपको अच्छे दामों पे नहीं दे रहा है, उचित मूल्य नहीं ले रहा है, ज़्यादा ले रहा है, या आपको खाद्यान्न वितरण करते समय कम खाद्यान्न प्रदान कर रहा है, तो इन सारी इस प्रकार की जितनी भी शिकायतें होंगी वो सारी शिकायतों को सॉल्व करना जिला पूर्ति अधिकारी का ही मुख्य दायित्व होता है। ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हो गई। फिर देखते हैं, जिला अधिकारी के संरक्षण में जिला पूर्ति अधिकारी जिले में खाद्य एवं खाद्य विभाग का संपूर्ण नियंत्रण करता है और अपने कार्यक्षेत्र के अंतर्गत आने वाले समस्त कर्मचारियों की सभी सेवा संबंधी प्रकरणों जैसे वेतन आहरण, अवकाश संबंधी कार्य, स्थानांतरण संबंधी कार्य, वाद विवाद एवं शिकायतों का निस्तारण संबंधी कार्यों का निस्तारण करता है। ठीक है, क्योंकि जिलाधिकारी तो जनपद का सर्वे सर्वा है, उसके अंडर में सारे अधिकारी काम करेंगे, ये भी उसी के संरक्षण में काम करता है और उसके संरक्षण में क्या करता है, खाद्य एवं रसद विभाग पे पूरा नियंत्रण रखता है। उसके कार्य क्षेत्र के अंतर्गत जैसे क्लर्कियल स्टाफ आता है, क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी, वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक, पूर्ति निरीक्षक, ये सारे लोग आते हैं। तो इनकी सेवा संबंधी जितने प्रकरण होंगे, चाहे वो वेतन का आहरण हो, अवकाश संबंधी कार्य हो, किसी का स्थानांतरण होना हो, या कोई वाद विवाद या कोई शिकायत हो, किसी सप्लाई इंस्पेक्टर की किसी ने शिकायत कर दी, पब्लिक ने आईजीआरएस एक डाल दिया, तो उन सभी चीज़ों का निस्तारण जो है ये जिला पूर्त अधिकारी ही करता है। इसके अलावा क्या है, जिला पूर्त अधिकारी अपने अंतर्गत आने वाले समस्त कर्मचारियों के कार्यों का विभाजन करता है एवं उनके कार्यों का मूल्यांकन भी करता है और कहीं भी अनियमितता पाए जाने पर आवश्यक कार्यवाही करता है अथवा उचित दिशा निर्देश देता है। वर्ष के अंत में इसी मूल्यांकन की प्रविष्टि कर्मचारियों की चरित पंजिकाओं में करता है। ये बहुत अहम काम होता है कि समस्त कर्मचारियों के मध्य कार्यों का विभाजन करना, ताकि वो लोग आपस में सामंजस्य बन के बना के काम कर सकें, ये जिला पूर्त अधिकारी करता है। और उनके कार्यों का मूल्यांकन भी करता है। अगर कहीं से कोई दोषी पाया जाता है या कोई कमी है या कोई शिकायत है तो उनको दंड भी देता है या फिर उचित दिशा निर्देश भी जारी करता है। ठीक है, और जब वर्ष आपका खत्म होता है तो इसी मूल्यांकन के आधार पे जो आपकी एसीआर होती है, चरित्र पंजिका होती है, तो उसमें कर्मचारियों की प्रविष्टि भी करता है कि भाई इनका व्यवहार ठीक नहीं है, इन्होंने ये काम गलत कर दिया या फिर इन, इनका व्यवहार अति उत्तम है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपकी चरित्र पंजिकाओं में प्रविष्टि के रूप में यानी एंट्री करता है। ठीक है, क्लियर है। फिर क्या है, जिला पूर्ति अधिकारी जनपद स्तरीय अधिकारी होने के नाते अपने कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले पूर्ति निरीक्षक, वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक एवं क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी के समस्त कार्यों का आकलन करता है। इनके दायित्वों के निर्वहन में कमी दिखाई देने पर आवश्यक दिशा निर्देश जारी करता है। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि जिला पूर्ति अधिकारी के अंतर्गत जो है पूर्ति निरीक्षक, वरिष्ठ पूर्ति निरीक्षक एवं क्षेत्रीय कार्य खाद्य अधिकारी आते हैं, क्लर्कियल स्टाफ आता है, फोर्थ स्टाफ आता है। तो इन सभी के समस्त कार्यों का आकलन करना इसका काम रहता है और देखता है कोई सभी लोग अपने दायित्व का निर्वहन कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। अगर कहीं से लगता है कोई कमी है तो आवश्यक दिशा निर्देश दे, दे, सक, दे सकता है या फिर कार्यवाही भी कर सकता है। ये उसकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है और आपके दोष के ऊपर निर्भर करता है। क्लियर है? फिर क्या है, जिला पूर्ति अधिकारी आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 एवं वस्तु नियंत्रण आदेश के अंतर्गत आने वाले समस्त कार्यों का संपादन करता है एवं सरकारी उचित दर की दुकानों के विक्रेताओं की नियुक्ति संबंधित महत्वपूर्ण कार्यों का भी निस्तारण करता है। आप लोगों को पता होगा कि आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 एवं वस्तु नियंत्रण आदेश के अंतर्गत जितने भी कार्य होते हैं वो समस्त कार्य आपके तहसील स्तर और जनपद स्तर पे होते हैं। इन सभी चीज़ों को, चाहे वो जनपद स्तर का हो चाहे तहसील स्तर का हो, सारा निपटारा जो है जिला पूर्ति अधिकारी करता है। इसके अलावा जो सरकारी उचित दर की दुकानें होती हैं उन पे विक्रेताओं की नियुक्ति करना या फिर उनको पद से हटाना, ये सारे काम भी जो है जिला पूर्ति अधिकारी के ही होते हैं। जिला पूर्ति अधिकारी यह सुनिश्चित करता है कि उसके जनपद में गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले कार्डधारक परिवारों को उचित व निर्धारित मूल्य पर खाद्यान्न, चीनी इत्यादि उपलब्ध हो रहा है या नहीं। वह पूर्ति निरीक्षक के माध्यम से समय समय पर इसका निरीक्षण भी कराता रहता है एवं स्वयं भी राशन कार्डों व सरकारी राशन की दुकानों की जांच करता है। जिस भी सरकारी दुकानदार द्वारा सामान की रेट लिस्ट उपलब्ध न कराने पर या कालाबाजारी कराने पर या फिर दाम अत्यधिक लेने या खाद्यान्न की मात्रा को कम करके वितरण करने जैसी अनियमितता पाई जाती है तो उस दुकानदार का कोटा निरस्त करने अथवा जुर्माना लगाए जाने के साथ साथ एफआईआर दर्ज कराने जैसी कार्यवाही करने का अधिकार भी जिला पूर्ति अधिकारी का ही होता है। पद बहुत महत्वपूर्ण है। आपको मैं बता दूं कि जनपद में जितने भी कार्ड धारक हैं, चाहे अंत्योदय वाले हों, गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले हों, पात्र गृहिणी वाले हों, इन समस्त कार्ड धारकों को उचित मूल्य पे या निर्धारित मूल्य पे जो भी सरकार द्वारा निर्धारित किया गया है, खाद्यान्न, चीनी या जो कुछ भी मिल रहा है, आपका चावल है, गेहूं है, तो जो कुछ भी बट रहा है वो अगर सही दामों पे उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, जैसे इस समय तो फ्री है, अगर कोई किसी प्रकार का चार्ज लेता है तो उस पर भी कार्यवाही होनी है, या किसी को अगर तय है कि इतनी यूनिट पे इतना मिलना है, अगर किसी ने कम दिया तब भी कार्यवाही तय है। तो ये सारी चीज़ें वो पूर्ति निरीक्षक के माध्यम से भी जांच करवाता रहता है समय समय पे, और स्वयं भी अगर उसको मौका मिलता है अन्य कामों से तो राशन कार्ड धारकों को और सरकारी राशन दुकान इत्यादि सब वो चेक कर लेता है। ठीक है, अब मान लीजिए कहीं कोई कालाबाजारी हो रही है, यानी किसानों को पैसा नहीं, उनको किसानों को गल्ला वगैरह नहीं मिल रहा है, कोई कालाबाजारी कर रहा है या दाम अत्यधिक ले रहा है, कम दे रहा है खाद्यान्न, तो उससे आइए एक बहुत बड़ी अनियमितता हो गई। भाई आपका तो समझ लीजिए अधिकार ही है कल्ला वगैरह लेना, ठीक है, गेहूँ चावल जो भी मिलता है वो आपको सरकार की तरफ से मिल रहा है। अगर आपके पास राशन कार्ड है तो आपको मिलना वो लाजमी है, लेकिन अब कोई नहीं दे रहा है तो क्या करेगा, उसका कोटा निरस्त कर देगा, जांच करेगा और अगर दोषी पाया जाता है तो उसका कोटा निरस्त करेगा, जुर्माना लगाएगा और साथ ही साथ कहो तो एफआईआर कर दे, ठीक है, कार्यवाही करने का अधिकार पूरा है ही है, कहो एफआईआर कर दे, बंद करवा दे जेल में, है ना। तो ये सारे काम जो है जिलाधिकारी ही देखता है। फिर क्या है, जिला पूर्ति अधिकारी कुकिंग गैस, डीजल, पेट्रोल आदि आवश्यक वस्तुओं की उपलब्धता सुनिश्चित कराता है। इनकी कालाबाजारी रोकने के लिए टीम गठित करके छापेमारी भी करता है। कहीं भी किसी प्रकार की कमी पाई जाने पर लाइसेंस निलंबन या अन्य आवश्यक कार्यवाही को अंजाम देता है। अब आपकी कुकिंग गैस हो गई, डीजल पेट्रोल हो गया, अभी सिलेंडर, अभी तो आज की डेट में सिलेंडर सभी लोगों को समय पे और अच्छे मिल सकते हैं, मिल ही जाते हैं। पहले के समय में क्या होता था, बहुत कालाबाजारी होती थी, अभी भी होता है, ब्लैक में लोग लेते हैं सिलेंडर वगैरह। तो इस कालाबाजारी को रोकने के लिए वो टीम गठित करता है और छापेमारी भी करता है। अगर कोई उसको कमी लगती है तो कहो लाइसेंस निलंबन कर दे या फिर अन्य कोई आवश्यक कार्यवाही कर दे। तो ये सारी चीज़ें जिला पूर्ति अधिकारी ही करता है। कुकिंग गैस क्या है, अब जैसे बहुत बड़े बड़े होटल होते हैं वो लोग कुकिंग गैस का इस्तेमाल करते हैं, जबकि वहाँ पे कमर्शियल गैस का कनेक्शन होना अनिवार्य है। तो इन सब चीज़ों की भी जाँच कर, जाँच कर लेता है, छापेमारी करता ही करता है, ठीक है। जिला पूर्ति अधिकारी शिकायत प्राप्त होने पे जनपद में समय समय पे भ्रमण करता है एवं प्राप्त शिकायतों की जांच करता है। आवश्यक होने पे विधिक विभागीय कार्यवाही करता है और भविष्य में ऐसी गलतियों पर अंकुश लगाने हेतु तो अपने अधीनस्थों को उचित दिशा निर्देश देता है। अब क्या है, आजकल ऑनलाइन सिस्टम है, सभी लोग शिकायत कर देते हैं, ठीक है, और करना भी चाहिए। अगर कहीं कोई गलती कोई कर रहा है, सरकारी कर्मचारी हो या कोई भी कर्मचारी हो, अगर गलती कर रहा है, आप बैंक गए वहाँ भी कोई गलती कर रहा है तो आप शिकायत अवश्य करिए, ये आपका अधिकार है। अगर आप शिकायत नहीं करेंगे तो आज जो समस्या आपको झेलनी पड़ी, कल किसी और को झेलनी पड़ेगी और परसों जो है किसी और को। जब आप शिकायत करेंगे तो उसका निस्तारण होगा। सेम यहाँ भी होता है, जनपद में उसको जो भी शिकायतें प्राप्त होती हैं उसको स्वयं जांच करेगा या फिर आप मान लीजिए पूर्ति निरीक्षक को भेजेगा, किसी को भेजेगा जांच करने के लिए या स्वयं जांच करेगा और आवश्यक होने पे जिसके खिलाफ वो शिकायत है उसके लिए विधिक कार्यवाही या फिर विभागीय कार्यवाही जो भी उसको उचित लगेगा वो करेगा। और भविष्य में ऐसी शिकायतें ना आए, ऐसी गलतियां ना हो, उस पर अंकुश लगाने के लिए अपने जो अधीनस्थ काम करते हैं उसके, उनको उचित दिशा निर्देश भी जारी करता है, ठीक है। जिला पूर्ति अधिकारी को मूल्य समर्थन योजना के अंतर्गत सहायक जिला खरीद अधिकारी भी कहा जाता है, ठीक है। इस योजना में इसका मुख्य कार्य किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य दिलाना व उस उनकी उपज विक्रय संबंधित समस्याओं का निदान करना होता है। अब जिला पूर्ति अधिकारी जो होता है, एक योजना है मूल्य समर्थन योजना। किसी दिन विस्तार से इस योजना के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। अब इस योजना के अंतर्गत इसे जनपद में क्या बोलते हैं, सहायक जिला खरीद अधिकारी, ठीक है।
तो इस जब इस पद पे वो काम करेगा, ठीक है, जब मूल्य समर्थन योजना चलेगी तो इसके अंतर्गत जब वो काम करेगा तो वो कहलाएगा जिला सहायक जिला खरीद अधिकारी। अब इसमें उसका मेन काम क्या रहेगा, किसानों की जो उपज है, जैसे गेहूँ है, चावल है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो सरकार खरीदती है, ठीक है, लेवी वगैरह पे, तो उनको किसानों को उपज का उचित मूल्य दिलाना उसका कर्तव्य होता है। उनकी अगर विक्रय संबंधित कोई भी समस्या आ रही है तो उसका निदान जो है कौन करेगा, सहायक जिला खरीद अधिकारी यानी कि जिला पूर्ति अधिकारी करेगा। अब देखिए, आपको पता है कि चावल और गेहूँ हमेशा बंटना है और उसका गवर्नमेंट कोई चार्ज भी नहीं ले रही है, तो अब गवर्नमेंट आखिर वो चीज़ें कहाँ से लाएगी? गवर्नमेंट खेती तो करती नहीं है, खेती तो किसान करता है ना, तो किसानों से ही वो खरीदेगी, ठीक है। एक रेट तय हो जाएगा लेवी पे कि इतने रेट में जो है सरकार ये चीज़ें ले रही है, आप वहाँ जा कर के सेल कर दीजिए। तो आप वहाँ सेल कर देंगे, उसके बाद यही चीज़ें चावल और गेहूँ आपको जो है फ्री में जो राशन कार्ड धारक हैं उनको वितरित कराई जाती हैं। तो इतना सारा स्टॉक गवर्नमेंट के पास होने के लिए किसानों से ही तो लेगा ना, है ना, क्योंकि वो खेती तो करता नहीं है गवर्नमेंट, है ना। तो ये सारी चीज़ें उनको, भाई किसान को अगर उचित दाम नहीं मिलेगा, कोई प्राइवेट आदमी अच्छा दाम दे रहा है तो उसको बेचेगा। अब लेवी पे अच्छा दाम नहीं मिलेगा तो क्यों बेचेगा भाई सरकार को? तो उनकी उपज का उचित मूल्य दिलाना इसका काम होता है, ठीक है। और इसके अलावा विक्रय संबंधित अगर कोई समस्या आ रही है, वहाँ भी बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। अब जो लोग बेचते हैं उनको पता होगा, मैं ओपन प्लेटफॉर्म पे नाम नहीं लेना चाहूँगा। तो वो सारी जो समस्याएँ दिक्कतें होती हैं उनकी उसका भी निदान निराकरण जो है निदान जिला पूर्त अधिकारी ही कराता है, ठीक है। अब क्या है, प्राकृतिक आपदाओं, बाढ़ अथवा कर्फ्यू, लॉकडाउन इत्यादि जैसे संकट की घड़ी में जिला पूर्त अधिकारी की जिम्मेदारियां अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। वह जिला प्रशासन के साथ मिलकर पीड़ितों को तत्काल राहत सामग्री के साथ दूध, सब्जी, चावल, दाल, आटा इत्यादि उपलब्ध कराने में वह उनके रहन सहन की व्यवस्था का उचित प्रबंध कराता है, ठीक है। देखिए, प्राकृतिक आपदाएँ जैसे भी मान लीजिए कोविड आया था, ये भी एक प्रकार की आपदा ही थी, तब आपका कर्फ्यू यानी लॉकडाउन कह सकते हैं, लॉकडाउन लगा हुआ था। अब ये एक संकट की घड़ी थी। उस समय जो राशन कार्ड धारक थे उनको हर चीज़ फ्री में मिल रही थी। उस समय मुझे याद है कि तेल भी दिया जा रहा था सरकार की तरफ से, ठीक है। चावल, आटा, चावल, गेहूँ, दाल ये सब तो मिल ही रहा था, इसके अलावा जो है आपको तेल भी प्रोवाइड कराया जा रहा था गवर्नमेंट की तरफ से। तो जब प्राकृतिक आपदा आती है, बाढ़ हो गया, कर्फ्यू, लॉकडाउन इत्यादि जैसे संकट की घड़ी में जिला पूर्त अधिकारी का रोल बढ़ जाता है, ठीक है। अब वो क्या करेगा, वो जिला प्रशासन के साथ मिल करके पीड़ितों पीड़ितों को जो है तत्काल जो है राहत सामग्री जैसे दूध, बिस्किट, सब्जी, चावल, दाल, आटा इत्यादि सब प्रोवाइड कराएगा। अब मान लीजिए कोई सरकारी बिल्डिंग वगैरह खाली है, बाढ़ आ गई है और ग्रामीणों को या जो बाढ़ पीड़ित हैं उनको रहने की जगह नहीं, तो उनके रहन सहन की व्यवस्था भी सरकारी आवासों में वो करवा देता है, ठीक है। जैसा उसको निर्देश मिलता है डीएम साहब का या जो प्रशासन का रहता है, जैसा निर्देश मिलता है वैसा वो करता रहता है, ठीक है।
और इसके अलावा इलेक्शन में भी उसको ड्यूटी मिलती है, इलेक्शन में भी वो बहुत अच्छा काम करता है और जिम्मेदारी वाला पद उसको दिया जाता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी इसके कार्य के बारे में और इस पोस्ट की महत्ता आपको समझ में आ गई होगी कि ये पद कितना महत्वपूर्ण है, आखिर क्यों लोग चौथे पांचवें नंबर पे इसको डाल देते हैं, आप लोग समझ गए होंगे। तो आइए अब इसके प्रमोशन के बारे में हम लोग जान लेते हैं। प्रमोशन की बात करें तो सबसे पहले आपको इनिशियल पोस्टिंग मिलेगी जिला पूर्ति अधिकारी के रूप में, ठीक है, आपूर्ति शाखा में। यहाँ पे आपका ग्रेड पे रहेगा अड़तालीस सौ, ठीक है। इसे जिला पूर्ति अधिकारी ग्रेड टू कहा जाता है। जो बड़े जनपद होते हैं वहाँ पे, जैसे लखनऊ वगैरह अब तो शायद नहीं होते हैं, लेकिन कहीं-कहीं होते भी हैं, तो वहाँ जिला पूर्ति अधिकारी ग्रेड फर्स्ट का भी पद होता है, उसका ग्रेड पे चौवन सौ रहता है, लेकिन जनरली जिला पूर्ति अधिकारी ही होता है। और उसके बाद उसका नेक्स्ट प्रमोशन हो जाता है उप आयुक्त आपूर्ति शाखा। यहाँ पे जाकर के जो है आपका ग्रेड पे हो जाएगा छाछठ सौ ग्रेड पे, ठीक है। और यहाँ पे आने आने में आपको समय थोड़ा ज़्यादा लग जाता है, आठ से दस साल तकरीबन लग जाते हैं अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं, या इससे ज़्यादा भी लग सकता है, ठीक है। तब जाके आप बनेंगे उप आयुक्त आपूर्ति शाखा। नेक्स्ट प्रमोशन आपका होगा संयुक्त आयुक्त का, ठीक है। कहीं कहीं पे ज्वाइंट पद होते हैं संयुक्त आयुक्त और अपर आयुक्त दोनों के, लेकिन ज़्यादातर संयुक्त आयुक्त उसके बाद बनते हैं। यहाँ पे आपका ग्रेड पे होता है छिहत्तर सौ, ठीक है। यहाँ पे आने में आपको छः से सात साल का समय देना पड़ता है, ठीक है। फिर आपको जो है नेक्स्ट प्रमोशन मिलता है अपर आयुक्त आपूर्ति शाखा। संयुक्त आयुक्त के बाद में आपको मिलता है अपर आयुक्त आपूर्ति शाखा। यहाँ पे आपका ग्रेड पे हो जाता है सत्तासी सौ रुपये, ठीक है। और संयुक्त आयुक्त से अपर आयुक्त बनने में आपको चार से पाँच साल लग ही जाते हैं। तो जो लोग यंग एज में भर्ती होते हैं वो लोग और भी एक प्रमोशन पाते हैं, लेकिन जनरली लोग अपर आयुक्त तक आके रिटायर हो जाते हैं। लेकिन जो यंग एज में भर्ती होते हैं उन्हें मौका मिलता है आयुक्त बनने का, ठीक है। आयुक्त आप बनेंगे अपर आयुक्त से तीन से चार सालों में। पदों के अनुसार भी आपका जो है ये निर्भर करता है कि अगर पद खाली है तो आपको जल्दी बना दिया जाएगा, अन्यथा तीन से चार साल लग ही जाते हैं। फिर आप बनेंगे आयुक्त आपूर्ति शाखा। यहाँ पे आपका जो है दस हजार ग्रेड पे हो जाता है। तो सैलरी की कोई चिंता नहीं है, पद बड़ा रुतबेदार है, पावर वाला पद है। और आपको मैं एक चीज़ हर वीडियो में बताता हूँ, जब आपको पावर दी जाती है तो उसके साथ में आपके कंधों पे आती हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि जिम्मेदारियाँ। तो अगर आप जिम्मेदारी से भागना नहीं चाहते हैं और अच्छा काम करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि पेपर में भी आपका नाम आए, लोग आपको जानें, तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग मेहनत से पढ़ाई करेंगे और जिला पूर्ति अधिकारी आप चौथे से पाँचवें प्रेफरेंस पे भरेंगे। और अगर आपके नंबर थोड़ा सा कम आ रहे हैं तो ये पद आपको मिल जाएगा। वैसे आप लोग पूरी फुल्ली कोशिश करिए एसडीएम बनने की, भाई उसका मामला अलग ही होता है, प्रशासनिक अधिकारी होता है, लेकिन नहीं मिलता है तो विकल्प के तौर पे आपका जिला पूर्ति अधिकारी भी चौथे पाँचवें नंबर पे कमज़ोर नहीं है किसी स्तर में। हाँ, ये मानता हूँ कि अड़तालीस सौ ग्रेड पे है, थोड़ा सा ग्रेड पे कम है, बात चल रही है, हो सकता है इसे बहुत जल्दी ही चौवन सौ ग्रेड पे पे माइग्रेट कर दिया जाए, अपग्रेड कर दिया जाए, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल लगता है मुझे। फिलहाल ग्रेड पे वेतन की कोई बात नहीं, वेतन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसके अलावा आपको अन्य सुविधाएं भी मिलेंगी जैसे आवास इत्यादि, है ना। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी और आप लोग संतुष्ट होंगे ये जानकारी लेके। अगर कोई कमी रह गई है मेरी तरफ से, आपको लगता है कि कहीं कोई जानकारी अधूरी है, तो आप लोग सीधे कमेंट कर सकते हैं या हमारी ईमेल आईडी ये देखिए दी हुई है, UPSSSC lectures online at the rate Gmail dot com, इस पे भी आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। और अगर आपको किसी अन्य पद के बारे में जानकारी लेनी है तो हमारे वीडियो में प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं तमाम आपके जो है पोस्टों के बारे में। अगर आपको कोई स्पेशल पद की जानकारी लेनी तब भी आप मुझे ईमेल करिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, उसकी जानकारी अवश्य दूंगा। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो लोग नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि सबसे सटीक जानकारी आपको मैं ही दे सकता हूँ। Thank you.